हाय एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ biryani की recipe जो बिल्कुल One Pot Biryani होने वाली है। बहुत ही डिलीशियस सी biryani, काफ़ी आसान सी है। इसमें ज़्यादा बर्तन गंदे नहीं होंगे, आपकी एक ही बर्तन में आपका biryani रेडी हो जाएगा। इसके साथ साथ इसका टेस्ट काफ़ी यमी होगा। चलिए इसकी आसान सी recipe हम शुरू करते हैं। इससे पहले कहना चाहूँगी, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do subscribe. तो चलिए अब हम इसके लिए ना कुछ मसाले रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे सौंफ और धनिया लिया है गोटा वाला, और इन दोनों को ना हम थोड़ा सा क्रश करके पीस लेंगे, मतलब दरदरा ही पीसना है। तो अब यहाँ पे खड़े गरम मसाले मैंने यहाँ पे लिए है जीरा, धनिया, जायफल, थोड़ा सा सौंफ, स्टार अनीस, जावित्री, दालचीनी, दो हरी इलायची, दो काली इलायची और तीन चार लौंग। तो ये सारे मसाले मैंने यहाँ पे इकट्ठा कर लिया है। अब यहाँ पे तीसरा काम हम करेंगे चावल को। तो चावल biryani वाला ये मैंने लॉन्ग ग्रेन ले लिया है, इसको वॉश करके हम रख देंगे ताकि ये काम भी आपका होता रहे और आपकी biryani जब बनाए ना तो ज़्यादा लेंदी ना हो। तो ये इस तरीके से प्रिपरेशन करके अगर आप बनाएंगे तो आपकी biryani काफ़ी ईजी तरीके से बन जाएगी। तो चलिए जी, थर्ड काम हम करते हैं, चिकन को मैरिनेट करते हैं। चिकन मैंने वन के जी लिया है और उसके बाद मैंने चार से पाँच चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला है। और अब यहाँ पे हमने जो धनिया और सौंफ को जो हमने पीसा था वो हमने डाल दिया दो चम्मच। अब यहाँ पे लेमन के कुछ इस तरीके की स्लाइसेस, चार से पाँच मैंने ग्रीन चिलीज़ डाला है। तो इस तरीके से मैंने इसमें डाल दिया। और दो चम्मच हमने यहाँ पे बड़े चम्मच कर्ड का लिया है। और अब इसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे गोल की डाला है, यानी कि ब्लैक पेपर डाला है। एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे यहाँ पे ज़ीरा का पाउडर। उसके बाद एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच आप biryani का मसाला डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। तो यहाँ पे अचार का जब मैं दिखा रही हूँ ना, इस तरीके की ग्रीन जो चिल्ली आती है उसका मैंने पानी हटा दिया है और उसके बाद मैं ये ग्रीन चिली को डाल दे रही हूँ। इससे ना आपका जो चिकन का जो टेस्ट है ना वो काफ़ी इन्हांस हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें कोई टमाटर वगैरह का यूज़ नहीं कर रहे हैं और ये बहुत ही डिलीशियस बनती है, क्योंकि मैंने इसको ना यखनी की तरह ही बनाएंगे हम इसका, ठीक है। तब यहाँ पे मैंने चिकन स्टॉक पाउडर लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है ना तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपका टेस्ट अलग हो जाएगा। अगर है तो डालिएगा और नहीं है तो आप बिल्कुल नहीं डालिएगा। तो चलिए जी, हम इसको इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे हमारा काम बिल्कुल ईजी हो गया है। जैसे कि आपने देखा कि हमने सारी चीज़ें प्रिपेयर करके पहले ही रख लिया था। तो अब क्या करना है जी, बस आपको जो भी biryani पॉट है वो आप डाल दीजिए। उसमें लगभग आपको एक कप के करीब आपको इसमें तेल डालना है, क्योंकि हमको बस इसी तेल पे हर चीज़ पकाना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा वाला जो प्याज है ना वो लिया है, इसमें प्याज की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो मैंने कुछ प्याज रख लिया है, उसको थोड़ा सा मैं इसमें से निकाल लूँगी बाद में ऐड करने के लिए। और जो थोड़ा सा प्याज है ना उसको हम इसमें अभी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, मैं फिर से बता रही हूँ। और अब डालेंगे हमने जो गरम मसाले जो रखे थे खड़े, तो इन सारी को हम डाल देंगे इस तेल में। तो अब यहाँ पे मैंने यहाँ पे रिफाइंड तेल का यूज़ किया है, ठीक है, सरसों का यूज़ नहीं किया है। अब यहाँ पे जो मैंने मैरिनेटेड जो चिकन रखा था उसको हम पूरी की पूरी डाल देंगे। इस तरीके से हमारा काम बिल्कुल ख़त्म हो गया है। बहुत ही जल्दी बनती है ये वाली recipe.
सॉरी biryani. तो यहाँ पे जी हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे और भूनने के बाद जब तक चिकन आपका टेंडर नहीं हो जाता है और कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा ना, उसके बाद ही आपको इसमें दूसरा काम करना है। तो इस तरीके से हम चलाते जाएंगे थोड़ा सा, क्योंकि अभी हमें भूनना है चिकन को। चिकन को जब तक आप नहीं भूनेंगे, मसाला आपका नहीं भुनाएगा ना, तो ये उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो चिकन और उसके साथ सारे मसाले एक साथ भुना रहे हैं तो उससे आपका चिकन काफ़ी टेस्ट में काफ़ी इन्हेंसमेंट हो जाती है। तो इस तरीके से हमारा ना जो चिकन है ना, उसमें कोई भी पानी हम ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि हमने इसमें दही एंड चिकन ये सारी चीज़ें डाली है ना, तो उससे उसका पानी खुद ब खुद छोड़ रहा है, ठीक है। अब इसमें हम biryani के साथ खाने वाली जो चटनी होती है वो भी बहुत ही आसान वाली, चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक बड़ा वाला जो टमाटर है वो ले लिया है, दो लाल मिर्च सूखी वाली डाली है, एक चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा एक चम्मच ज़ीरा का डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे। पीसने के बाद मैंने थोड़ा सा इसमें चिकन स्टॉक पाउडर डाला था और इसमें सोया सॉस मैंने डाला है और उसके बाद हम इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है biryani के साथ खाने वाली चटनी, जो तीखी और चटपटी सी होगी। तो यहाँ पे जी हमारा चिकन भी बिल्कुल पक चुका है, यहाँ देख सकते हैं इसने पानी और तेल दोनों छोड़ दिया है। तो यहाँ पे हमारा बिल्कुल चिकन रेडी हो गया है, मतलब भुना करके। अगर आप इस तरीके से भी बनाएंगे ना खाने के लिए रोटी के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे मैंने ये पानी डाल दिया है। पानी को इस तरीके से जितना डालिएगा जितना आपको चावल है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपने अंदाजे से डाल रही हूँ। तो मैंने एक लीटर का जो कंटेनर आती है वो मैंने लिया है, तो एक लीटर के करीब मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। और अब डालेंगे हम यहाँ पे सॉल्ट, और अब डालेंगे जितने भी उबाल आने के बाद हम चावल को डाल देंगे, जो कि हमने सोख करके पहले ही रख दिया था। तो यहाँ पे हमारा चावल भी डल चुका है। अभी इसकी यखनी जो है ना, चिकन का जो यखनी है उस पर ये चावल जब पकेगा ना तो इसका टेस्ट काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। तो अब यहाँ पे चावल जब ऊपर में इस तरीके से आ जाएंगे तो अब इसको हम ढक देंगे। ढक के तो स्लो फ्लेम पे छोड़ दीजिए थोड़ी देर। 20 मिनट के बाद आपका चावल इस तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसमें हम इसको थोड़ा सा चला देते हैं और उसके बाद थोड़ा सा हम रेड फूड कलर डाल देंगे, ऑप्शनल है। और उसमें थोड़ा सा हम यहाँ पे biryani की गई जो प्याज है वो हमने डाल दिया। तो अब इसको परोसने का टाइम आ गया है। बिल्कुल डिलीशियस सी biryani जिसमें हमने कोई रेड चिली पाउडर का यूज़ नहीं किया है और बहुत ही यम्मी सी, हमने ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले इसमें, आपने देखा होगा। तो बहुत ही डिलीशियस सी पुलाव या फिर आप इसे biryani जो भी कहिए, वन पॉट बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हुई है। अगर आप भी इस वीकेंड बनाना चाहते हैं तो आप बनाइए और फीडबैक मुझे ज़रूर से दीजिएगा। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, स्टे ट्यून्ड।